Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. Last time हम ये पढ़ रहे थे कि कैसे कॉग्निटिव डिसोनेंस की वजह से लोग अपना एटीट्यूड चेंज करने के लिए तैयार हो जाते हैं या फिर अपना बिहेवियर चेंज करने के लिए तैयार हो जाते हैं, क्योंकि जब उनके एटीट्यूड और बिहेवियर में डिफरेंस आ जाता है तो उनको एक डिसोनेंस फील होता है, डिससेटिस्फैक्शन फील होती है, जिसकी वजह से या तो वो अपना एटीट्यूड चेंज करना चाहते हैं या अपना बिहेवियर। अब डिसोनेंस थ्योरी एक और चीज़ यहाँ पे बता रही है कि एक इफेक्ट होता है less leads to more effect. इसके बारे में बता रहे हैं यहाँ पे कि डिसोनेंस थ्योरी एक चीज़ और प्रिडिक्ट करती है कि जितना वीकर होगा reason for engaging in attitude discrepant behaviour, कहने का मतलब है कि आपको जिस चीज़ से डिसोनेंस हो रही है उस चीज़ में एंगेज होने का रीज़न जितना कम होगा उतना ज़्यादा आपके ऊपर प्रेशर होगा अपना एटीट्यूड चेंज करने का। मतलब अगर जैसे सपोज आपका एटीट्यूड है कि आप आ, लोगों को ये बोलते हो कि स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, लेकिन आपका बिहेवियर क्या है कि आप खुद स्मोक करते हो, ठीक है। So now the weaker the reason we have for engaging in attitude discrepant behaviour, मतलब हमारे पास कोई रीज़न नहीं है इस तरीके से शो करने का कि हम बोल कुछ और रहे हैं और कर कुछ और रहे हैं। हमारे पास रीज़न नहीं है ये बोलने का किसी को कि ये चीज़ का कि हमें, हम बोल रहे हैं कि हम स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए और फिर भी हम स्मोक कर रहे हैं, इतना कोई स्ट्रॉन्ग रीज़न नहीं है, फिर भी हम कर रहे हैं ऐसा। तो उस वजह से हमारे अंदर एक ज़्यादा प्रेशर आता है कि हमें एटीट्यूड चेंज करने दे, कर लेना चाहिए अपना, हम क्यों कर रहे हैं ऐसा जब हमारे ऊपर कोई, कोई फोर्स नहीं है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, फिर भी हम अपना एटीट्यूड नहीं चेंज कर रहे हैं और हम अपना बिहेवियर नहीं बदल रहे हैं। तो जितना रीज़न वीक होगा इस तरीके से डिसोनेंस होगी जिस वजह से उस एटीट्यूड डिस्क्रिपेंट बिहेवियर का मतलब है जिससे हमें डिसोनेंस फील होती है, तो वो उस बिहेवियर को शो करने का रीज़न जितना वीक होगा उतना प्रेशर हमारे ऊपर पड़ेगा एटीट्यूड चेंज करने का। क्यों? क्योंकि जब हमारे ऊपर कोई स्ट्रॉन्ग रीज़न ही नहीं है इस तरह के बिहेवियर में एंगेज होने का, तो हमें ये लगता है कि हम क्यों इस तरह की चीज़ कर रहे हैं जिससे हमें खुद ही बुरा लग रहा है या हमें खुद ही इतना डिसोनेंस फील हो रहा है। So when we have a strong reason, और जब कोई स्ट्रॉन्ग रीज़न होता है तो हम उसको एक एक्सक्यूज़ बना लेते हैं। तो जैसे सपोज किसी ने जानबूझ के आपको बोला कि नहीं आप स्मोकिंग करते हो कोई बात नहीं, लेकिन आपको सबको ज़बरदस्ती आपको बोला जा रहा है कि आपको सबको ये बोलना है कि स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, तब तो ठीक है आप एक एक्सक्यूज़ बना लेते हो कि ये तो ज़बरदस्ती कर रहा है, मैं ऐसा नहीं बोलता किसी को, ये तो मेरे साथ ज़बरदस्ती करिए इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूँ। लेकिन अगर कोई आपको फोर्स नहीं कर रहा है, कोई ऐसा रीज़न नहीं है, फिर भी आप ये दूसरों को कहते हो कि स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए और आप करते हो, तो बिना किसी पीछे से स्ट्रॉन्ग फोर्स के आप अपने आप को खुद ही डिसोनेंस फील करवा रहे हो, तो उस केस में आपका एटीट्यूड चेंज होने का ज़्यादा प्रेशर होता है आपके। फिर आपका मन करता है कि मैं अपना एटीट्यूड बदल क्यों ना लूँ, मैं ज़बरदस्ती क्यों ये अपने आप को डिसोनेंस फील करवा रहा हूँ।
When we have strong reasons for engaging, और जब रीजन स्ट्रॉन्ग होता है कोई, we realise that these reasons are responsible, फिर हम उन रीजंस को रिस्पॉन्सिबल बना देते हैं। अब जैसे कोई टीचर है, टीचर वो अपने स्टूडेंट्स को ये बोलता है कि मार्क्स के ऊपर ज़्यादा ध्यान मत दो, आप जो है जो आपको नॉलेज होनी चाहिए चीज़ों की, कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, मार्क्स कम आ जाए उससे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब क्या है, सपोज सपोज उसके बच्चों को वो जो पढ़ाता है टीचर, उसके बच्चों को बहुत अच्छी नॉलेज है, उनका कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा क्लियर है, लेकिन वो बच्चों के मार्क्स थोड़े बहुत कम आ जाते हैं क्योंकि जो चीज़ें रट के लिखनी होती है वो नहीं कर पाते, लेकिन अगर कोई चीज़ समझानी हो तो वो बहुत अच्छा समझा लेते हैं, लेकिन मार्क्स कम आ जाते हैं, जबकि उन्हें पता है कि बच्चों को नॉलेज है लेकिन मार्क्स इतने नहीं आ रहे हैं। अब प्रिंसिपल है जो स्कूल का, अब वो प्रिंसिपल टीचर को बोलता है कि आपको मार्क्स लेके आने हैं ज़्यादा बच्चों के, चाहे वो उनको कुछ पता हो चाहे ना पता हो, मार्क्स में शो होना चाहिए, मार्क्स इंक्रीज होने चाहिए, ठीक है। अब ये टीचर क्या करेगा, इसके ऊपर प्रिंसिपल फोर्स कर रहा है मार्क्स दिलवाने के, ये टीचर क्या करेगा, मजबूरी में आके स्टूडेंट्स को बोलेगा कि भाई नॉलेज वाली बात भूल जाओ और मार्क्स लेके आओ, ठीक है, जबकि ये ऐसा मानता नहीं है। तो उस केस में क्या है, इसको इतनी डिसोनेंस फील नहीं हो रही है, क्यों? क्योंकि ये तो प्रेशर की वजह से ऐसा बोल रहा है बच्चों को, अपनी मर्जी से थोड़ी बोल रहा है। तो यहाँ पे रीजन स्ट्रॉन्ग है डिसोनेंस का, ठीक है। लेकिन अगर प्रिंसिपल की तरफ से कोई प्रेशर नहीं है, फिर भी ये टीचर बच्चों को कह रहा है कि मार्क्स लेके आया करो ज़्यादा, जबकि इसे पता है, इस टीचर को पता है कि मार्क्स से फ़र्क नहीं पड़ेगा, नॉलेज होनी चाहिए, लेकिन फिर भी ये बच्चों को कह रहा है कि मार्क्स क्यों नहीं लेके आए मार्क्स, तो उस केस में इसके ऊपर जबकि कोई प्रेशर नहीं है किसी से, प्रिंसिपल से, तब भी ये अपने एटीट्यूड से अलग बिहेवियर दिखा रहा है। तो इस केस में इसको बार बार डिसोनेंस फील होगी और इसको बार बार अपने माइंड में ये बात आएगी कि मैंने ऐसा क्यों बोला इस बच्चों को, क्यों ऐसा स्टूडेंट्स को बोला, जबकि मैं खुद ऐसा नहीं मानता। तो यही चीज़ यहाँ पे बता रहे हैं कि less leads to more effect, कि लेस प्रेशर है उसका डिसोनेंस दिखाने का, फिर भी वो डिसोनेंस दिखा रहा है, तो उससे उसको अपना एटीट्यूड चेंज करने का ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है उसके ऊपर। तो जैसे ये है rewards too small to induce, किसी रीजन से वो नहीं कर रहा है, कोई रिवॉर्ड नहीं मिलने वाला है उसको डिसोनेंस बिहेवियर का, ठीक है, और डिसोनेंस बिहेवियर नहीं हो रहा है तो कोई डिसोनेंस नहीं होगी और एटीट्यूड में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है, कोई रिवॉर्ड नहीं मिल रहा है डिसोनेंस बिहेवियर दिखाने का, डिसोनेंस बिहेवियर नहीं हो रहा है, कोई डिसोनेंस भी नहीं हो रही है, तो कोई एटीट्यूड चेंज में नहीं होगा, ठीक है। Rewards barely sufficient to introduce, थोड़े से रिवॉर्ड हैं जिसकी वजह से वो एटीट्यूड और डिस्क्रिपेंट बिहेवियर दिखा रहा है, तो वो बिहेवियर होगा उन थोड़े से रिवॉर्ड्स के लिए। इंडिविजुअल हैज़ फ्यू रीजंस, और रीज़न बहुत फ्यू होगा, बहुत ही वीक रीज़न होगा उस बिहेवियर में एंगेज होने के लिए, तो डिसोनेंस बहुत ज़्यादा होगी उनको कि हमने थोड़े से रिवॉर्ड के लिए क्यों ऐसे बोल दिया, जबकि हम उस चीज़ को मानते नहीं, हमें कोई फोर्स नहीं कर रहा, लेकिन हमने थोड़े से रिवॉर्ड के लिए ऐसी चीज़ बोल दी जो हम नहीं मानते, तो डिसोनेंस बहुत ज़्यादा फील होगी और फिर उनको अपना एटीट्यूड चेंज करने पे वो मजबूर हो जाएँगे। अच्छा, रिवॉर्ड्स अगर ज़्यादा है, यानी कि मान लो कोई बहुत प्रेशराइज कर रहा है, तो वो बिहेवियर जो होगा, इंडिविजुअल हैज़ मैनी रीजंस, फिर वो उसके पास बहुत रीज़न होंगे कि मुझे तो प्रेशराइज किया गया, मुझे तो रिवॉर्ड मिल रहा है। अब जैसे स्मोकिंग वाले पर्सन को बोला जाए कि हम तुझे, अ, टेन थाउजेंड, अ, रुपीज़ देंगे, जाके तू पांच लोगों को ये कन्विंस कर दे कि स्मोकिंग करना बुरी बात नहीं होती, तो वो ऐसा करेगा। ऑब्वियसली कोई पांच लोगों को कन्विंस करने के दस हज़ार रुपये दे रहा है तो वो पांच लोगों को कन्विंस करेगा, ये बिहेवियर शो करेगा और ये रीज़न भी बोल देगा कि भाई मैंने तो इसलिए किया, मुझे तो पैसे ऑफर हो रहे थे। तो डिसोनेंस उसको नहीं फील हो रहा है, थोड़ा बहुत भी हो रहा है लेकिन ज़्यादा नहीं हो रहा है, क्योंकि वो रीज़न सोच रहा है मैंने तो पैसों के लिए किया है, वरना मैं ऐसा नहीं करता, तो एटीट्यूड चेंज नहीं होगा। ठीक है, अब इसके बाद अब यहाँ पे कह रहे हैं while the less leads to more effect has been found in many studies. बहुत सारी स्टडीज में ये देखा गया है कि कम रिवॉर्ड देने से ज़्यादा एटीट्यूड चेंज होता है। एंड इसके पीछे और भी बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, जैसे कि the less leads more effect occurs only in situation where people believe that they have a choice as to whether or not to perform. जब हमारे पास चॉइस होती है कि हमें एटीट्यूड डिस्क्रिपेंट बिहेवियर दिखाना है या नहीं दिखाना है, तब हमको ज़्यादा प्रेशर फील होता है कि हम अपना बिहेवियर चेंज कर लें। Second, small rewards lead to greater attitude change. ये हमने देख लिया कि छोटा रिवॉर्ड के लिए हमें लगता है कि हम क्यों इस तरीके से बिहेव कर रहे हैं जो हम नहीं मानते, तो हम अपना एटीट्यूड चेंज कर लेते हैं क्योंकि रिवॉर्ड बहुत छोटा होता है। ठीक है। And third, less leads to more effect does not occur when people view the payment they receive as a bribe. और अगर किसी को आप ब्राइब दे रहे हो कुछ ऐसा करने की, तो फिर वो इफेक्ट नहीं होता है, फिर वो उनके माइंड में एक ही रीज़न आ जाता है कि मुझे तो ब्राइब मिल रही है इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ, तो उनको कॉग्निटिव डिसोनेंस या डिससेटिस्फैक्शन फील नहीं होती है कुछ भी गलत करने से। तो यही चीज़ इन्होंने प्रैक्टिकली जो लोग, अ, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स में अप्लाई करके देखी है, जैसे, अ, हिपोक्रेसी, जो लोग हिपोक्रेसी में इन्वॉल्व होते हैं, हिपोक्रेसी क्या होता है, जैसे बोलना कुछ और करना कुछ। तो एग्जाम्पल दिए हुए हैं, people who do not wear safety belts are much more likely to die. अब जैसे ये स्टेटमेंट है, ये हर कोई पढ़ेगा तो कहेगा एकदम सही बात है, जो सेफ्टी बेल्ट नहीं पहनते कार में उनके एक्सीडेंट्स जल्दी होते हैं।
People who smoke heavily are much more likely to develop lung cancer, heart disease. जो ज़्यादा हैवी स्मोक करते हैं, ये भी बात ठीक है, बिल्कुल उनको लंग कैंसर और हार्ट डिसीज होता है। People who engage in unprotected sex are more likely than those who engage in safe sex to contract dangerous disease. तो जो अनप्रोटेक्टेड सेक्स में एंगेज होते हैं उनको एड्स जैसी प्रॉब्लम, तीनों बातें ठीक हैं। अब सारे लोग कहेंगे ये बिल्कुल सही है, कोई नहीं कहेगा कि ये गलत बात है, लेकिन क्या हंड्रेड परसेंट लोग इस चीज़ को फॉलो करते हैं? तो वो हो गई हिपोक्रेसी कि तुम कह तो रहे हो कि बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है, कोई आपको ये नहीं कहेगा कि इसमें स्टेटमेंट्स में से कुछ गलत है, लेकिन फिर भी वो इस हर कोई इस चीज़ को फॉलो नहीं करता है, तो वो हिपोक्रेसी हो जाती है, बोलना कुछ और करना कुछ और। तो many people who know these statements are true, so their attitude are generally favourable toward using seat belt. तो वो कहेंगे हमें करना चाहिए, सीट बेल्ट यूज करना चाहिए, हमें स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, ठीक है। बट स्टिल वो बिना सीट बेल्ट के ड्राइव करते हैं, वो स्मोक करते हैं। तो कहने का मतलब है कि उनके एटीट्यूड में इतना कोई चेंज नहीं दिखता है, ना बिहेवियर में चेंज दिखता है, मतलब एटीट्यूड और बिहेवियर मैच नहीं करता है। तो हम क्या कॉग्निटिव डिसोनेंस को यूज़ कर सकते हैं इनके एटीट्यूड को चेंज करने के लिए फॉर बेनिफिशियल चेंजेस? क्या हम कॉग्निटिव डिसोनेंस कॉन्सेप्ट का यूज़ करके किसी का एटीट्यूड बदल सकते हैं? तो यहाँ पे इन्होंने ये बोला हुआ है कि a growing body of evidence suggest that it can, specially when it is generated by feeling of hypocrisy. अगर आप उनको ये फील करवा दो कि वो हिपोक्रेट हैं, यानी कि उनको आप ये अवेयर करवा दो कि वो जो बोलते हैं ना वो करते नहीं है। अब जैसे लोग अपनी हिपोक्रेसी छुपाने की कोशिश करते हैं, लेकिन आप उन्हें ये फील करवा दो कि वो जो बोल रहे हैं वो कर नहीं रहे हैं, वो पब्लिकली लोगों को समझा रहे हैं कि ऐसा नहीं करना चाहिए, पर वो खुद नहीं कर रहे हैं, तो उनको ये फील हो जाएगा कि वो हिपोक्रेट हैं, ठीक है। और उस केस में उनको बहुत ज़्यादा डिसोनेंस फील होगा। तो वो आज भाषण दे के आए हैं लोगों के बीच में कि हमें सीट बेल्ट पहन के गाड़ी चलानी चाहिए, और वो खुद जब गाड़ी चलाने आएगा और वो यूजुअली सीट बेल्ट नहीं पहनता, तो वो उसको वो चीज़ याद आ जाएगी, उसको डिसोनेंस फील होगा और वो कोशिश करेगा कि वो भी उस दिन सीट बेल्ट पहने। जैसे यहाँ पे लिखा है कि ये जो आप दिख रहे हो, यहाँ पे दिख रहा है आपको ये पिक्चर में, इस तरह का बिहेवियर कितना डेंजरस होता है, फिर भी लोग जो है एडवेंचर के लिए ये सब चीज़ें करते हैं, ठीक है। तो ये बंजी जंपिंग हो गई। तो इसमें क्या है कि people who engage in such actions, जो लोग ये करते हैं, अगर उन्हीं को हम बोल दें कि आप इसको प्रमोट करो इस चीज़ को कि ये इस तरह के बिहेवियर में हमें नहीं इन्वॉल्व होना चाहिए, ऐसे लोगों को ही किसी तरीके से उसमें आप उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दो कि सबको ये चीज़ का अवेयर करें कि हमें ये सब नहीं करना चाहिए, ये बहुत रिस्की होता है। तो क्या होगा, जब ये दूसरों को सिखा, सिखाएंगे, समझाएंगे, तो इनको ये फील होगा कि हम हिपोक्रेसी कर रहे हैं, कि हम खुद तो करते हैं और दूसरों को मना कर रहे हैं। तो किसी ना किसी तरीके से ये अपना खुद का बिहेवियर भी चेंज करने की कोशिश करेंगे।
फिर आता है सोशल बिहेवियर। सोशल बिहेवियर में ये बात कर रहे हैं प्रिजुडिस की। तो प्रिजुडिस क्या होता है? जब हमारा एटीट्यूड किसी दूसरे मेंबर ऑफ द ग्रुप, किसी भी ग्रुप मेंबर के लिए या किसी भी ग्रुप के लिए नेगेटिव एटीट्यूड होता है। तो negative attitude towards the members of the some social group based on their membership. क्यों नेगेटिव है? क्योंकि वो उस ग्रुप के मेंबर हैं। अगर वो उस, उस ग्रुप को छोड़ के हमारे ग्रुप में आ जाए तो वो नेगेटिव एटीट्यूड खत्म हो जाएगा। तो जब दूसरे ग्रुप की तरफ हमारा नेगेटिव एटीट्यूड होता है तो उसको हम बोलते हैं prejudice. Direct inter group, uh, conflict, इसमें क्या होता है कि एक तो हम ग्रुपिज्म करना शुरू कर देते हैं कि ये हमारा ग्रुप है, ये उनका ग्रुप है, चाहे वो कास्ट का हो, चाहे वो रिलीजन का हो, चाहे वो स्टेटस का हो, एक ग्रुपिज्म होनी शुरू हो जाती है। और फिर उन दोनों ग्रुप्स के बीच में क्या होना शुरू हो जाता है, कॉन्फ्लिक्ट होना शुरू हो जाता है। तो रियलिस्टिक कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी क्या कह रही है? A theory proposing that prejudice stems at least in the part from competition between social groups over valued commodities. तो जब कुछ चीज़ों के पीछे और कुछ अपॉर्चुनिटीज़ के पीछे, जैसे जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ के पीछे क्या है, जनरल ग्रुप और रिजर्व ग्रुप के बीच में कंपटीशन हो जाता है, तो इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है। तो, अ, कुछ चीज़ों के पीछे, अपॉर्चुनिटीज़ के पीछे जब दो ग्रुप में आपस में कंपटीशन हो तो कॉन्फ्लिक्ट होने शुरू हो जाते हैं और फिर प्रेजुडिस शुरू हो जाता है। सो जॉब के लिए हो गया या स्टेटस के लिए हो गया, इन सारी चीज़ों के लिए। तो according to this view prejudice, uh, stems from competition between social groups over valued commodities and जो दोनों के लिए वैल्यूएबल है उन कमोडिटीज के लिए, ठीक है। अब इस केस में हम क्या करते हैं, जब हम, अ, अ, प्रेजुडिस शो करते हैं तो हम सोशल कैटेगराइजेशन कर देते हैं। सोशल कैटेगराइजेशन क्या होता है, इन ग्रुप और आउट ग्रुप बना देना। इन ग्रुप मतलब मेरा ग्रुप हो गया, आउट ग्रुप मतलब दूसरे का ग्रुप हो गया। अस या और देम, जैसे ये लिखा हुआ ना अस वर्सेस देम, कि मतलब मैं और वो, हम दोनों के बीच का कंपटीशन। तो इन ग्रुप मतलब मेरे ग्रुप के मेंबर, मेरा ग्रुप, आउट ग्रुप मतलब दूसरे ग्रुप के मेंबर, दूसरा ग्रुप। और इनके बीच में बहुत सारे तरीके की कंपटीशन, जैसे अब ग्रुप रेस का, रिलीजन का, जेंडर का, मेल फीमेल का आपस में कॉन्फ्लिक्ट, एज का, एथनिक बैकग्राउंड का, ऑक्यूपेशंस का, बहुत सारे तरीके से ग्रुप हो सकते हैं, नेबरहुड का, टाउन का, कोई भी हो सकता है ग्रुप। तो सोशल कैटेगराइजेशन में हम क्या कर रहे हैं, अपने आप को अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड कर रहे हैं, डिस्टिंक्ट कैटेगरीज में डिवाइड कर रहे हैं, जिसमें अस वर्सेस देम आ जाता है एंड एक दूसरे के लेके नेगेटिव फीलिंग्स आनी शुरू हो जाती है। तो out group members are assume to possess more undesirable. तो हमें ये लगता है कि जो दूसरे ग्रुप के मेंबर हैं उनमें वो चीज़ें नहीं है जो डिजायरेबल है, और जो हमारे ग्रुप के मेंबर हैं इन ग्रुप, उनमें वो चीज़ें हैं जो होनी चाहिए। तो आउट ग्रुप को हम डिसलाइक करना शुरू करते हैं और अपने ग्रुप को लाइक करना शुरू कर देते हैं।
तो यूजुअली क्या लोग सोचते हैं कि जो हमारे ग्रुप के लोग हैं वो तो ह्यूमन बींग्स हैं और दूसरे ग्रुप के लोग ह्यूमन नहीं हैं, उनके अंदर वो फीलिंग्स नहीं है, उनको उनकी आदतें खराब है, मतलब वो इंसान नहीं है, इस तरीके से फीलिंग आ जाती है। हम तो बहुत अच्छे ह्यूमन बींग्स हैं और वो लोग तो इंसान ही नहीं है। <clears throat> We tend to attribute desirable behavior by member of our group, our in group to stable internal causes. अब देखो इंटरनल कॉजेस किसको, जैसे हमारे ग्रुप के लोग हैं तो अगर उनके साथ कुछ अच्छा होता है तो हम कहेंगे ये हमारे ग्रुप के लोग ही इतने अच्छे हैं, उनके तो आदतें इतनी अच्छी हैं इसलिए। लेकिन दूसरे ग्रुप के साथ कुछ अच्छा होगा तो हम कहेंगे वो तो उनके लक अच्छा था इसलिए आज अच्छा हो गया। जैसे आप दो बास्केटबॉल टीम्स की कंपटीशन को अगर इसमें एग्जाम्पल में फिट करो तो टीम ए और टीम बी, तो जैसे टीम ए का अगर कोई मेंबर है, ग्रुप का कोई मेंबर है और उसकी टीम जीत जाती है तो कहेगा ये तो हमारी मेहनत से हम जीते हैं। और सपोज टीम ए हार जाती है और टीम बी जीत जाती है तो ये बंदा कहेगा कि वो जो ग्रुप है उनका आज लक अच्छा था इसलिए वो जीत गए। तो इस तरीके से हम अपने ग्रुप को तो इंटरनल कॉज का रीजन देते हैं उनकी सक्सेस के लिए और दूसरे ग्रुप को लक का देते हैं, ठीक है। This tendency to make favorable attribution about members of one's own group than about members of other group is referred to as ultimate attribution error. जैसे फंडामेंटल एट्रीब्यूशन एरर बताई थी, ऐसे ही अगर ग्रुप में हम ऐसे कर रहे हैं कि अपने ग्रुप को हम, अ, इंटरनल कॉज की वजह से अच्छा बता रहे हैं और दूसरे के ग्रुप को हम उसके लक की वजह से, तो इस चीज को बोलते हैं अल्टीमेट एट्रीब्यूशन एरर, क्योंकि हम इसमें क्या कर रहे हैं, सेल्फ सर्विंग बायस कर रहे हैं ना अपने लिए, अपने आप को बायस तरीके से देख रहे हैं। फिर इसमें सोशल लर्निंग का क्या रोल आता है प्रिजुडिस में। सो, इसमें ये कह रहे हैं कि जो प्रिजुडिस है ना वो सोशल लर्निंग से, जैसे अब जैसे पेरेंट्स हैं, पेरेंट्स किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ बहुत ज़्यादा प्रिजुडिस है, उनको वो पॉलिटिकल पार्टी अच्छी नहीं लगती है, वो घर में उस तरीके से उसके बारे में बात करते हैं, और जो उस पॉलिटिकल पार्टी की तरफ पेरेंट्स का एटीट्यूड है वो लर्निंग बच्चों में भी आती है। तो we acquire them from people around us. Social learning में क्या होता है कि जो हमारे आसपास के लोग हैं उनसे हम देख के और सुन के सीखते हैं। तो बच्चे कैसे सीखते हैं? ऑब्जर्वेशन लर्निंग से सीखते हैं, अपने पेरेंट्स, फ्रेंड, टीचर्स। अब अगर किसी के घर में किसी एक रिलीजन के लेके हमेशा गलत बात होती है, वो दूसरे रिलीजन के लोगों को हमेशा गलत बोलते हैं, तो वो बच्चा उसी चीज़ को सीखता है और उसके अंदर भी वही चीज़ आ जाती है। और सेम टेलीविज़न, फिल्म्स, मीडिया, ये सब लोग भी सोशल लर्निंग का ही एक सोर्स है। In fact African Americans, Asians, person of Hispanic descent and many other minority groups were indeed presented unflatteringly in films on television in US in past decades. Uh, मतलब जैसे क्या होता है कि कई बार माइनॉरिटी और मेजॉरिटी ग्रुप का ही डिफरेंस, जैसे माइनॉरिटीज़ का और मेजॉरिटी, ये दो हमारे इंडिया में भी ऐसे कुछ लोग रिलीजन है जो माइनॉरिटी में आते हैं, मेजॉरिटी उनमें भी डिफरेंस होता है। तो वो मीडिया में भी कई बार उस तरीके से दिखाया जाता है, तो बच्चों के अंदर धीरे धीरे वो सोशलाइजेशन के थ्रू आ जाता है, सोशल लर्निंग के थ्रू। फिर इसमें स्टीरियोटाइप का क्या रोल है प्रिजुडिस में? स्टीरियोटाइप होते क्या हैं? जो बहुत पुराने टाइम से जो किसी एक ग्रुप को लेके एक इमेज चलती आ रही है और वो ख़त्म नहीं होती, आगे भी चलती रहती है। हम उसके बारे में वैसा ही सोचते रहते हैं जैसा हम सुन रहे हैं और उसका रियल कॉज ढूँढने की कोशिश नहीं करते। जैसे सपोज किसी ने बोल दिया कि इस, इस ये वाले पर्टिकुलर जगह के लोग बड़े आलसी होते हैं, वो हमने सुन लिया, आगे हमने वही पास ऑन कर दिया और वही जब से चली आ रही है बात, किसी ने ये जानने की कोशिश नहीं की कि ऐसा क्यों कहा जा रहा है, क्या ये एक्चुअली में रियल में है या किसी एक को देख के सबको आलसी बना दिया। तो वो स्टीरियोटाइप्स होते हैं। तो इससे भी क्या होता है, इससे प्रिजुडिस होता है, क्योंकि आपके मन में वो थिंकिंग आ गई है उस तरीके से सोचने की दूसरों के बारे में, तो आप प्रिजुडिस कर रहे हो। नेगेटिव स्टीरियोटाइप अगर नेगेटिव एटीट्यूड को ही अगर वो कर रहा है, बिल्ड कर रहा है, तो वो स्टीरियोटाइपिंग तो कर रहा है। So these are cognitive framework consist of knowledge and belief about specific social group. तो किसी दूसरे ग्रुप के लिए कोई बिलीफ लेके हम चलते हैं और वो दूसरों ने हमें सजेस्ट किया होता है, दूसरों से सुन लिया होता है हमने, उसके पीछे कोई लॉजिकल रीजन नहीं होता, बस वो बात चलती आ रही होती है, वो हमारे माइंड में एक स्कीमा की तरह छप जाता है और हम उनके बारे में वैसा ही सोचना शुरू कर देते हैं। तो वो स्टीरियोटाइप हो गई। अब उस केस में हम उनके साथ नेगेटिवली एटीट्यूड शो करते हैं उस ग्रुप की तरफ, तो वो प्रिजुडिस नज़र आता है हमारे एटीट्यूड में, और स्टीरियोटाइप एक बहुत बड़ा रीज़न हो जाता है प्रिजुडिस का। और क्योंकि स्टीरियोटाइप इतने सालों से चल रहे आ रहे होते हैं कि इनको बदलना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो स्टीरियोटाइप इतने ज़्यादा पक्के हो चुके होते हैं ना हमारे एटीट्यूड में कि उसको बदलना बहुत मुश्किल होता है और उसको बदलने के लिए बहुत सारे फैक्ट्स चाहिए होते हैं कि उनको कोई आके फैक्ट्स बताए, उसको प्रूफ करे, तो भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है कि स्टीरियोटाइप चेंज हो जाए, क्योंकि वो बहुत टाइम से वो चीज़ें चलती आ रही होती है जो कि जिनके पीछे कोई लॉजिकल रीज़न नहीं होता है। फिर किस तरीके से हम प्रिजुडिस को चैलेंज कर सकते हैं, मतलब कम कर सकते हैं, breaking the cycle of prejudice, learning not to hate. हम कैसे कर सकते हैं कि हम प्रिजुडिस कम करें और ये ब्रेक करें इस साइकिल को जो लगातार एक के बाद एक जनरेशन चलता ही रहता है। तो इसका सबसे अच्छा एक तरीका है कि पेरेंट्स और टीचर्स और एडल्ट्स को एनकरेज करें कि वो अपने बच्चों को बायस व्यूज़ ना सुनाएं, अनबायस्ड व्यूज़ के लिए एनकरेज करें कि किसी की तरफ हमें बायस नहीं होना है, किसी के लिए हमें गलत नहीं सोचना है, हमें सबको अनबायस होके देखना है। तो अपने खुद के नेगेटिव एटीट्यूड को अपने बच्चों के अंदर ना डालें और उनको सिखाएं इस चीज़ को कि हमें सबको एक तरीके से देखना चाहिए और किसी को हार्म नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो खुद जो प्रेजुडिस होता है उसको भी और ज़्यादा हार्म होता है। एक तो हम उसको हार्म करते हैं जिसकी तरफ हम नेगेटिव सोच रहे हैं, दूसरा हमारे ऊपर भी तो हार्म हो रहा है। अगर हमारे माइंड में नेगेटिविटी भरी हुई है तो वो कहीं ना कहीं हमारे अंदर भी तो फियर, एंग्जाइटी, एंगर, ये सारी चीज़ें लेके आता है। हम किसी को देख के गुस्सा करते हैं, किसी को देख के डर जाते हैं, किसी को देख के एंग्शियस होते हैं, तो वो हमारे लिए भी तो हार्मफुल है। तो ये चीज़ आगे सिखाई जाए अपने नेक्स्ट जनरेशन को कि एक तो सबको अनबायस्ड व्यू से देखें और किसी के लिए बिना लॉजिक के किसी के लिए कोई स्टीरियोटाइप ना रखें। दूसरा, जो ये सोचता है उसके ऊपर भी तो हार्म होता है। फिर डायरेक्ट इंटरग्रुप कांटेक्ट करने से, मतलब जिन दो ग्रुप्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है अगर उनको डायरेक्टली आपस में बात करा दी जाए, उनका कांटेक्ट करा दिया जाए, जिसको बोलते हैं कांटेक्ट हाइपोथेसिस। अब जैसे हम क्या करते हैं, जैसे दो दो बच्चों के बीच में अगर झगड़ा हो जाता है तो हम क्या कहते हैं कि दोनों बैठ के आपस में बात करो, आपस में बैठ के सॉल्व करो। तो वो होता है कॉन्टैक्ट हाइपोथेसिस के दो जो ग्रुप्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट है वो दोनों बैठो और आपस में डिस्कस करो कि कहाँ पे कंफ्यूजन हुई है, क्यों वो एक दूसरे के बारे में ऐसा सोचते हैं, रियल रीजन क्या है, फैक्ट्स क्या है, फैक्ट्स को क्लियर करो, कहानियाँ क्या है, फैक्ट्स क्या है। तो वो होता है कॉन्टैक्ट हाइपोथेसिस। तो दोनों के बीच का कांटेक्ट बढ़ेगा तभी वो बात करेंगे ना, अगर दूर दूर रहेंगे कांटेक्ट ही नहीं बढ़ेगा तो बात ही खत्म नहीं होगी। तो स्टीरियोटाइप्स को ख़त्म करने के लिए कांटेक्ट इंक्रीज कराना बहुत ज़रूरी है। और ग्रुप्स आपस में जब कांटेक्ट करते हैं तो क्लैरिटी आती है कि क्यों इस तरीके से प्रेजुडिस करते हैं वो एक दूसरे के साथ। कांटेक्ट करने से ये कह रहे हैं कि जब आपस में कांटेक्ट करते हैं तो उनको ये भी पता चलता है कि जो स्टीरियोटाइप उन्होंने पूरे ग्रुप के लिए बनाया था वो ज़रूरी नहीं है सारे सेम। अगर उन्होंने एक किसी पर्सन को देख के बोल दिया कि उस ग्रुप के सारे लोग बड़े आलसी हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि उस ग्रुप में बाकी लोग भी वैसे ही हों। तो कांटेक्ट करने से हमें पता चलता है कि रियलिटी क्या है। अब क्या इसका कोई एविडेंस है कि सच्ची में कांटेक्ट करेंगे तो प्रेजुडिस कम हो जाएगा या बढ़ जाएगा? The group interacting must be रफली इक्वल इन सोशल स्टेटस। तो ये कह रहे हैं कि एक तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो ग्रुप कांटेक्ट कर रहे हैं आपस में उनका रफली स्टेटस इक्वल हो, बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे का स्टेटस ना हो, वरना वो कांटेक्ट करने का बेनिफिट नहीं मिलेगा। रफली इक्वल स्टेटस होना चाहिए, दोनों का आपस में कॉपरेशन और इंटरडिपेंडेंस को एनकरेज करना है, उनको एक दूसरे को जानने के लिए एक दूसरे से कांटेक्ट करना है। Norms favouring group equality, group की इक्वालिटी को सामने लेके चलना है, इसलिए इक्वल ग्रुप होना ज़रूरी है। तो इक्वालिटी को लेके सामने बात रखनी है।
ठीक है, अब क्या है कि कई बार क्या होता है कि एक आध ग्रुप बहुत ज़्यादा हॉस्टाइल हो जाता है और उससे क्या होता है जो कांटेक्ट का जो रीज़न होता है ना वो और ज़्यादा ख़राब हो जाता है। मतलब कांटेक्ट करा होता है प्रेजुडिस कम करने के लिए और वहाँ पे झगड़ा हो गया, हॉस्टिलिटी हो गई या जो भी है बात बिगड़ गई, और जितना पहले था उससे कई ज़्यादा नेगेटिव इमोशंस हो गई। तो इसका भी रिस्क रहता है, इसलिए कई बार साइकोलॉजिस्ट इस चीज़ के लिए मना करते हैं कि कांटेक्ट डायरेक्टली नहीं होना चाहिए, क्योंकि कभी बात बनने से ज़्यादा कई बार बिगड़ भी जाती है। तो अगर बैलेंस नहीं हो पाता है, इक्वल स्टेटस का नहीं होता है ग्रुप, तो क्या होता है और ज़्यादा नेगेटिव इमोशंस हो जाते हैं और, और ज़्यादा प्रिजुडिस हो जाता है। अब कॉन्टैक्ट हाइपोथेसिस को इन्होंने मॉडिफाई करके दिया हुआ है एक्सटेंडेड कॉन्टैक्ट हाइपोथेसिस। तो हाइपोथेसिस क्या कहता है ये वाला extended contact suggest that direct contact between person from different groups is not essential for reducing prejudice between them. तो ये कह रहे हैं कि डायरेक्ट कांटेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हमने ऊपर बात की कि कई बार डायरेक्ट कांटेक्ट होने से आपस में झगड़ा हो जाता है और, और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो एक्सटेंडेड कांटेक्ट करो, डायरेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, कांटेक्ट एक्सटेंडेड भी हो सकता है। एक्सटेंडेड कांटेक्ट का मतलब क्या है, जैसे आप उस ग्रुप के लोगों को बोल दो कि आपके ग्रुप के कुछ लोगों की और दूसरे ग्रुप के कुछ लोगों की बहुत ही क्लोज फ्रेंडशिप हो चुकी है, जिनको वो ना जानते हो कि ये दोनों ग्रुप्स की तो आपस में बहुत अच्छी फ्रेंडशिप है। ऐसे अगर इस चीज़ को प्रमोट कर दिया जाए कि क्रॉस ग्रुप फ्रेंडशिप हो गई है लोगों की, चाहे वो उनको जानते ना हो जिनकी फ्रेंडशिप हुई है, उनको पता ना हो कि किसके बारे में बात हो रही है। Existence of such friendship can indicate that contact with other group members is acceptable. इससे क्या होता है, लोगों के बीच में आ जाता है कि शायद अब हम दूसरे ग्रुप के मेंबर्स के साथ दोस्ती कर सकते हैं, अब ये चीज़ शायद नॉर्मल हो रही है। Similarly, knowing that members of one's own group enjoy close friendship with members of an out group can help to reduce anxiety. तो उससे एंजाइटी कम होती है जब उन्हें पता चलता है कि दोनों ग्रुप्स की तो आपस में कुछ लोग ऐसे हैं जो आपस में बहुत अच्छे दोस्त हैं, उनके साथ फ्रेंडशिप है उनकी, और ऐसा हो सकता है कि ये दो ग्रुप्स में भी आपस में दोस्ती हो सकती है। तो इस तरह के जब कुछ एग्जाम्पल सेट होते हैं ना, जब हमें दिखता है कि ये दोनों ग्रुप की भी आपस में फ्रेंडशिप हो सकती है, तो उस तरह की जब अवेयरनेस होती है ना उस तरह की फ्रेंडशिप की, तो ये अंडरस्टैंडिंग बनती है कि अच्छा जो चीज़ हम सोच रहे थे पॉसिबल नहीं है वो भी हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि हमने सोचा था कि भाई ये दोनों आपस में कभी फ्रेंड नहीं हो सकते, ये नहीं हो सकता। तो कुछ लोग ऐसे एग्जाम्पल सेट करते हैं जिससे हमें पता चले कि दोनों ग्रुप आपस में फ्रेंडशिप कर सकते हैं।
So growing body of research evidence provide support for the accuracy of this reasoning. तो काफ़ी इसके एविडेंसेस मिले हैं कि इस तरीके से जब ये चीज़ नॉर्मल होने लगती है कि वो ग्रुप आपस में फ्रेंड्स हैं, इनको आपस में बातचीत होती है, उनके बीच में कोई प्रेजुडिस नहीं है, तो जो है ये चीज़ प्रेजुडिस कम होने लगता है धीरे धीरे। जैसे कि यहाँ पे इन्होंने लाइन भी लिखी हुई है जोसेफ एडिसन की कि greatest sweetener of human life is friendship. तो इस चीज़ को फॉलो करते हुए फिर रिकैटेगराइजेशन कर सकते हैं। जैसे हमने ऊपर देखा कि जब कॉन्फ्लिक्ट होता है तो हम क्या करते हैं, हम एक सोशल कैटेगराइजेशन कर देते हैं ना कि us between them, us versus them, कि ये हम है और वो वो है, उसको रिकैटेगराइज कर दो। एंड रिकैटेगराइज करने का मतलब है कि जैसे आ, आप अस अस के आपके ग्रुप के अंदर दूसरा ग्रुप भी किसी तरीके से इन्वॉल्व हो जाए, वो कैसे होगा। जैसे इन्होंने यहाँ एक एग्जांपल दिया है कि सपोज दो कॉलेजेस की बास्केटबॉल टीम है जो आपस में कंपटीशन करती है, तो एक ये वाला एक हो गया ग्रुप वाला मेंबर जो कहेगा कि ये मेरी टीम है, वो दूसरी टीम है, सपोज, ठीक है, दो कॉलेजेस के आपस में कंपटीशन अगर हो रहे हैं। वही अगर आपको ये बोला जाए कि आपकी स्टेट का दूसरी स्टेट से कंपटीशन हो रहा है, तो इस केस में ये पूरा ही आपका इन ग्रुप हो जाएगा और उस इन ग्रुप में आप भी आ जाओगे और वो दूसरा कॉलेज भी आ जाएगा। क्यों? क्योंकि आप पूरी स्टेट को बिलोंग वो कर रहे हो, रिप्रेजेंट कर रहे हो। तो इस केस में जो अस हो जाएगा ये पूरा हो जाएगा, इस दोनों कॉलेजेस अस में आ जाएंगे। तो रिकैटेगराइजेशन हो गई। पहले कैटेगरी क्या थी कि ये कॉलेज अलग और वो कॉलेज अलग, वो इसलिए क्योंकि आपस में कंपटीशन था। अब आपस में ना करके अगर उस पूरे ग्रुप का दूसरे स्टेट से करा दिया जाए तो वो फिर रिकैटेगराइजेशन हो जाती है। तो इस तरीके से जब हम अपना रिकैटेगराइजेशन करते हैं तो उस केस में भी आपस में कॉपरेशन ज़्यादा होती है और प्रिजुडिस कम होने लगता है। तो अब इसके बाद हम नेक्स्ट शुरू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, वो है social psychology of prejudice in Indian perspective, Indian perspective में। Thanks for watching.